तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। और आज मैं आपको प्रेडिक्ट करने वाला हूं कि सहायक शिक्षक में और शिक्षक में किस कैटेगरी में कितने अंक तक जो है नियुक्ति हो सकता है। तो चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर मैंने इसके लिए एक डेटा क्रिएट करके रखा है, क्योंकि मैं इसे हवा हवा में नहीं बोल रहा हूँ ना, मेरे पास एक स्पेशल डेटा है जो मैंने जो है क्रिएट करके रखा है, ठीक है। तो जनरल की बात करें तो जनरल जो यू आर है उसका जो ऑफिशियल जो रैंक है कहना चाहिए सात सौ पैंसठ ही होगा, क्योंकि सात सौ पैंसठ पद ही हैं इसमें। लेकिन चूंकि सात सौ पैंसठ में ऊपर से आ, मेरे को ऐसा लगता है दस पंद्रह जने तो ऐसे होंगे जो कहना चाहिए आ, क्या बोलते हैं कि वे लोग ज्वाइन इसको नहीं करेंगे। कारण यह है कि उनका वर्ग दो और एक में हो जाना चाहिए, ठीक है ना। तो सात सौ पैंसठ इसको आप सात सौ अस्सी तक ले लीजिए, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। अगला है जनरल महिला का ले लीजिए, तो इनका जो ऑफिशियल जो रैंक है वो बारह सौ साठ से बारह सौ तेरह सौ के बीच जो है वेरी करेगा। लेकिन ऊपर से यदि जो लोग कहना चाहिए वर्ग एक दो में जाते हैं वाला फैक्टर काम करता है, तो ये जो है पंद्रह सौ तक जा सकता है मैक्सिमम। मैं इसको पंद्रह सौ ही मान के चलता हूँ। और ये जो अंक है ये अस्सी से नीचे नहीं जाएगा, अस्सी से ऊपर ही रहेगा, ठीक है। और ये जनरल पुरुष के लिए जो अंक है वो यहाँ पर मैंने कितना आपको रिकमेंड किया है, तो छियासी अंक, यहाँ लिखा है छियासी अंक, इसको आप पचासी ले लीजिए, उससे नीचे नहीं जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ओबीसी का ले लीजिए, तो ओबीसी का यूआर में मैंने आपको रिकमेंड किया है यहाँ पर ओबीसी यूआर रैंक तेईस सौ, लेकिन ऊपर से वही वाला फैक्टर जारी होगा, कहना चाहिए कि बहुत सारे लोग जो है कट लेंगे। तो ये तेईस सौ जो रैंक है इसको आप पच्चीस सौ से तेईस सौ से छब्बीस सौ ले लीजिए, छब्बीस सौ मैक्सिमम, एक अंदाजन छब्बीस सौ, ठीक है। ये रैंक। और इनका जो अंक है वो सतहत्तर अठहत्तर अंक होगा, और बहुत अच्छा परिस्थिति हो आपके लिए तो ये छिहत्तर पचहत्तर हो जाइएगा, लेकिन उससे नीचे नहीं जाएगा। ओबीसी महिला है तो ये पैंतीस सौ रैंक मैंने इसको रिकमेंड किया है, और इसको आप फाइव थाउजेंड तक उम्मीद कीजिए कि हो जाए, क्योंकि जितना ऊपर में ज़्यादा पेजेस होंगे मेरिट लिस्ट में उतना ज़्यादा संभावना है कि ऊपर से लोग जो है या तो ज्वाइन ही नहीं करें। बहुत सारे लोग पद में रहते हैं, जैसे मैं भी हूँ, मैंने भी ज्वाइन किया, मेरा भी रैंक है तेईस सौ के लगभग, और मेरा भी लगभग हो जाना चाहिए, लेकिन कारण वही है कि मैं नहीं ज्वाइन करूँगा तो ऐसे मेरे साथ जैसे बहुत सारे लोग होंगे, तो ये आपका रैंक जो है और अच्छा होते जाएगा, ठीक है। नहीं ज्वाइन करेंगे तो आप ऊपर चढ़ते जाएंगे। तो और अंक की बात करें तो ओबीसी महिला के लिए ये बहत्तर तिहत्तर से नीचे नहीं जाना चाहिए, पचहत्तर है तो आपका लगभग कंफर्म है। अगला है एससी के लिए, तो एससी जो आ, महिला है, एससी महिला का रैंक मैंने बता दिया है यहाँ पर छः हज़ार रैंक तक और सत्तर अंक, लेकिन ये ज़्यादा वेरी नहीं करेगा क्योंकि एससी लोग बहुत कम हैं इस मेरिट लिस्ट में, मैंने देखा है। और दूसरा बात यह है कि चूँकि ऊपर में कहना चाहिए जो जनरल है ना, जनरल कैटेगरी you are है, उसमें एससी लोगों की संख्या बहुत कम है, तो ये ज़्यादा वेरी नहीं करेगा। इसमें मैंने रिकमेंड किया है आपको सत्तर अंक के आसपास, तो ये थोड़ा बहुत एक दो हो सकता है। O B S C U R की बात करें तो ये मैं सोचता हूँ ये चौवालीस अट्ठासी मैंने रैंक दिया है, तो ये पैंतालीस छियालीस ले लीजिए, छियालीस सौ रैंक तक आप जो है इसको मान के चलिए कि उम्मीद कीजिए। अब बहत्तर अंक इसका आ, लास्ट है और बहुत अच्छा रहा तो एक आध अंक डाउन कर लीजिए। एसटी की बात करें तो एसटी में जो है बहुत सारे जो है लोगों का नियुक्ति होगा और होना भी चाहिए क्योंकि उसी साइड जो है पूरा पद है। तो देख लीजिए एसटी में यूआर में मैंने यहाँ पर इक्यावन अंक प्रेडिक्ट किया है और यहाँ पर तीस हज़ार रैंक मैंने जो है वो प्रेडिक्ट किया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक चीज़ याद रखें, ये मान लीजिए जो तीस हज़ार रैंक में है ना, उसके ऊपर पाँच सौ पंचानवे पेजेस हैं मेरिट लिस्ट के। सभी पेजेस में एक एक दो भी, एक एक दो दो लोग भी अगर नहीं ज्वाइन करें या किसी भी वजह से वो लोग कहना चाहिए क्वालिफाई नहीं करते हैं, क्वालिफाई का तात्पर्य है बी एड डी एड नहीं किए हों, सी टेट नहीं किए हों, फिर भी डाल दिए हों, तो भी इनका बहुत ज़्यादा जो है इसमें लाभ होने वाला है। तो ये तीस हज़ार रैंक मैंने प्रेडिक्ट किया है, इसको आप पैंतीस से चालीस हज़ार, पैंतीस हज़ार तो मान के चलिए, मैं इसमें पैंतीस हज़ार जो है लिख दिया हूँ। और ये जो अंक है मैं सोचता हूँ ओबीसी सॉरी एसटी मेल है, मुक्त है, तो उसके लिए ये जो है छियालीस सैंतालीस अंक जाना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, उससे कम नहीं जाना चाहिए, ठीक है। एसटी महिला है तो ये आप मान के चलिए फिफ्टी थाउजेंड तक रैंक है ना, तो भी आपका होना चांसेज है। और ये मैं सोचता हूँ चार पाँच हज़ार रैंक ऊपर भी आप चले जाइए। और यहाँ पर इनका जो अंक है पैंतालीस अंक है, लेकिन बयालीस तिरालीस में भी ये सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेज हैं। अगला जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ शिक्षक के लिए, तो देखिए शिक्षक के लिए ना विषय वाइज कोई पोस्ट नहीं जारी हुआ है। आप किस विषय में हैं ये भी नहीं पता चलेगा, सरकार ने किस विषय के लिए कितना पद निकाला है ये भी पता नहीं चल रहा है। तो इस स्थिति में कट ऑफ लिस्ट जो है बनाना पॉसिबल ही नहीं है और इसी कारण ही तो कहना चाहिए याचिका लगी हुई है। तो इसलिए मेरा ये भी प्रेडिक्शन है कि कहना चाहिए याचिका जो है सही चीज़ पे लगी हुई है, तो वो जो शिक्षक भर्ती है उस पर कोई ग्रहण न लग जाए। बाकी बोनस अंक तो दिया गया है, तो बोनस पर तो हो सकता है कोई निर्णय हो, सरकार जो है हो सकता है बोनस को विधेल कर ले, या फिर सरकार जो है कोर्ट जो है बोनस को सही मान ले। उस स्थिति में जो व्याख्याता है और सहायक शिक्षक भर्ती है ये दोनों तो वैलिड हो जाएंगे, लेकिन ये जो शिक्षक भर्ती है ना ये फंस जाएगा। कारण वही है, जो विज्ञापन निकाला गया है उसमें ही पदों का विवरण जो है डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया है और यहाँ पर भी कुछ नहीं है, तो बड़ा ही इसमें समस्या है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। Thank you.